बिग्ना हर्ता श्री गडेशा सुँपा कर दो बिग्ना बिग्ना जै श्री जगनाद जी जै श्री जगनाद जी रभू जगनाद जी की जै जै प्रणाम प्रभू मुझे ग्याद था भक्त हनुमान तुम अवश्य आओगे प्रभू का काज हो और हनुमान ना आए प्रभू ये भला कैसे संभव है मेरे तो जन्म का उद्देशी है प्रभू का काज भक्त हनुमान मेरे प्रतीक मेरे मंदिर के नील चक्र को थामने के लिए तुमने अपने अश्ट पुछ स्वरूप को प्रकट किया आज के बाद मेरे जगनात पुरी मंदिर के उत्तरी द्वार पर तुम इसी रूप में पूजे जाओ प्रभू ये भक्त तो बस आपकी भक्ती का प्यासा है आपकी सेवा करने के लिए ललायत है मैं वचन देता हूं प्रभू आज के बाद मैं यहां आपके मंदिर का कवच बनूँगा किसी भी तूफान और किसी भी संकट को आपके जगनात पुरी मंदिर के निकट नहीं आने दूँगा अनुमानुमान तुम्हारे हृदय में मेरे लिए इतना प्रेम इतनी भक्ती है कि मैं रोकूंगा तो तुम तब भी नहीं रोकोगे इसलिए मैं तुम्हें आशिरवाद देता सफल भभ धन्यवाद प्रभू प्राइब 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 अत्वा नहीं अब मुझे प्रभु कारे के लिए जाना चाहिए प्रभु कारे किन्तु वो तो संपन हो गया था ना गजानन नील चक्र की रक्षा तो उन्होंने कर ली थी किन्तु समुद्र को मंदिर पहुचने से रोके विना उनका कार्य पूर्ण नहीं हुआ था ये हनुमान जी को भी ग्याद था किन्तु सागर तो अपने प्रयोजन में स्थिर थे वो तो तीवर गती से मंदिर की ओर बढ़ रहे थे किन्तु जब स्वैम संकट मोचन हनुमान मंदिर की रक्षा में थे तो वहां भला कैसा संकट संसार में किसी भी कार्य को संपन करने के लिए राम नाम ही परयाप्त है इसलिए आप फिर आगे बढ़ने का साहस मत कीजिएगा प्रभु जगनाथ जी की जैए अब समुद्र आगे नहीं बढ़ रहे हैं तो मैं शीक्री जाकर प्रभु की आराधना और उनके दर्शन कराता हूँ जैशी जगनाथ जी प्रभु जगनाथ जी की भत्ती भाव से दर्शन करूँगा प्रभु का आशिरवाद प्राप्त करूँगा और शीगरी अपने इस्थान पर लोट जाओंगा अधिक समय मत लगाना यहां पादुकाय मुल्यवान हैं, कहीं चोरी हो गई तो? प्रभु दर्शन में समय तो लगेगा न? शांत रहिए और पूजा करने दीजिए चलो भी, अब हो गई पूजा, भीड भी बढ़ रही है विचित रहे ये भक्त, इसके मन में पादुकाओं का ही ध्यान है चलो अब हो गई पूजा शांत रहना तो आपके स्वभाव में ही नहीं है पता नहीं किस खूटे से गडबंधन कर दिया पिताचीने मेरा पूजा तक शांती से नहीं करने देते चलिए पता नहीं इतनी देर में कोई और मेरी पादुकाएं पहन कर ना चला गया हो भगवान के मंदिर में ऐसा मो यह उचित नहीं इसे तो रोखना होगा मुझे देखा, मेरी पादुकाएं मेरे पाउँ में नहीं समा रही है संभावता किसी ने चुरा लिया यहां से ये भी नहीं है व्यर्थी पूजा के समय में इतना समय नश्ठ हो गया और मेरी नई पादुकाएं भी चोड़ी हो गई देखा, ये पादुकाएं मेरी नहीं है संभावता बदल दिया किसी नहीं नहीं ये भी नहीं है शिग्रता करने को कहा था मैंने तुमने एक बात नहीं मानी मेरी कोई और ले गया मेरी पादुकाएं बस्तुओं का कैसा मोह आज है कल नहीं रहेगी निर्मान मोहा जितसंग दोशा अध्यात्म नित्या अर्थात जो मान और मोह से निवरित हो गए है जिन्होंने संग दोश को जीत लिया जो अध्यात में स्थित है जिनकी कामनाएं मिट चुकी है और जो सुख दुख नामक दोण्दों से विमुक्त हो चुके है वो उच्च पद को प्राप्त करते है और वो यहीं संभग है इसलिए यहां तो वो पुन्य मिलता है जो सदा साथ रहता है जिसे कोई भी चोरी नहीं कर सकता उसमें ध्यान लगाना चाहिए धन्यवाद ब्राह्मन देवता आपने मेरी आँखे खोल दी मुझे मेरी भूल समझ आ गई पादुकाओं में ही ध्यान लगा रहा और इनके मोह में मैं प्रभू के दर्शन भी नहीं कर पाया हम अभी भीतर जाकर उचित प्रकार से दर्शन करके आते हैं अम मैं भी दर्शन करता हूँ उस आगर तो फिर यहां पहुंच रहे हैं जए श्री राव सागर जी आप शान्त और स्थिर रहे जिससे मैं मेरे प्रभू के दर्शन कर सकूँ धन्यवाद सागर जी तुम प्रभू से क्या मांग रहे हो बहन? मुझे तो महा प्रभू से मात्र एक बड़ा सा भवन चाहिए भवन का मैं क्या करूँगी? बहुत बड़ा भवन है मेरे पास मुझे तो सुमित्रा जैसे मूलेवान आभूशन चाहिए सुभद्रा से अच्छे आभूशन है मेरे पास मुझे तो प्रभू से सिर्फ संतान चाहिए ये मंदिन में प्रभू के दर्शन के लिए ये आपस में वाकियुद्ध के लिए आई है पुजारी जी ये प्रभू के चरणों के पुश्प है न? तब आप मुझ पर एक कृपा कीजिए प्रभू के आशिरवात के रूप में यहाँ उपस्थित सभी भक्तों पर इनकी वर्शा कर दीजिए एक भी पुश्प यदि जोली में आ गया तो प्रभू की कृपा पाने की कामना पूरी हो जाएगी जै श्री जगनात लो हमें तो पुश्प दिया ही नहीं भगवान ने हम यदि आशिरवात के भूखे हैं तो प्रभू भी भक्ती के भूखे हैं और जो भक्त उनकी भक्ती की भूख को शान्त करता है उन पर उनकी विशेश करपा होती है किन्तु आपने क्या किया आई तो थी भक्ती और दर्शन करने के लिए और उसके स्थान पर आप अन्य बातों में उलजी रही इसलिए तो आप प्रभू की विशेश करपा से वंचित रह गई कामनाओं का कोई भी अंत नहीं यदि हम इश्वर को कुछ कहते हैं तो हमें भी उनकी सुननी चाहिए जब आप सब लोग प्रभू की बात ही नहीं सुन सकती तो आशीरवाद की कामना कैसे कर सकती हैं सागर जी तो पुना उग्र हो रही समुत्र जी मैं अभी तक एक बार भी प्रभू के दर्शन नहीं कर सका आप एक बार मेरे प्रभू के दर्शन तो करने दीजिए वैसे ही वहाँ पर आने वाले यात्री मेरा ध्यान भटका रहे हैं इसलिए आप तो शांत रहिए इस बार प्रभू के दर्शन अवश्य करूँगा मैं पुजार जी धन बहुत है मेरे पास उसमें से मैं आपको भी दूँगा बस मेरे अस्वस्त पिता जी के लिए मोक्ष के द्वार खोल दीजिए ये कम है तो मेरे भवन आईए मैं आपको धन से तोल दूँगा किन्तु आपको मेरे पिता लएना चाहता है सफ़ोर्ण के द्वार खोल दीजिए जहां प्रान वायू की आवषकता है वहाँ धन्का कोई लाब नहीं कितना भी धन्दे दो ना तो तुम अपने पिता के लिए अधिक सांस मोल ले सकते हो और ना ही उन्हें मोक्ष दिलवा सकते हो बस मोक्ष पाने का तो एक ही उपाय है वो है भक्ति भक्ति ही प्राणवायू है यदि आप हिर्दय में भक्ति रख कर प्रभू का नाम लेंगे तो हिर्दय में प्राणवायू का भी संचार होगा आप भक्ती भाव से शंको बजाईए आप स्वस्थ भी होंगे और प्राण वायू के मार्ग में कभी भी कोई कमी नहीं आएगी आप प्रभु जगनात जी का नाम लेकर बजाईए अवश्य बजेगा जय प्रभु जगनात जी अद्भुत पिता जी कुशल हो गए शमा करे ब्रहामन देवता मैं पैसों के बल पर भक्ती मोल ले रहा था आप मेरे नहीं प्रभु के चरणत पर्ष करके उनसे शमायाचना करें उनके दर्शन करने आए हो वच्स और वो ही मोक्ष प्रदान कर सकते हैं जिस प्रकार जीवित रखने वाली स्वास को मोल नहीं लिया जा सकता वैसे ही मोक्ष प्राप्ती का कोई भी सरल मार्ग नहीं है महान भक्त अपनी सेवा भक्ती से नहीं जूगते श्री राम भक्त हनुमान जी सभी भक्तों का मार्ग दर्शन करने लगे जबकि उन्हें स्वयम प्रभु का दर्शन नहीं हुआ यही तो उनकी महानता है जिनके सामने हम सभी नत्मस तक है और जिस प्रकार वो सभी को ज्ञान प्रदान कर रहे थे उससे कुछ महान होने वाला था महाभथ हनुमान जी ने ये सुनिश्चित कर दिया था कि उस दिन से कोई भी भग प्रभु के मंदिर आए तो वो बिना किसी भटकाओ के सची भगती के साथ वहाँ पहुँचे किंदू ये कैसे किया उन्होंने प्रभु यहां तो सभी भटके हुए हैं एक-एक को समझाना तो असंभव है अब आप ही कोई मार्ग दिखाईए मंदिर में होने पर भी ये सभी लोग विकारों से ग्रस्त क्यूं हैं यहां तो इनके मन में किवल एक ही विचार होना चाहिए प्रभु की भक्ती का काम देव यहां जो घट रहा है तो उसके पीछे काम देव है कामनाओ से मुक्ती ही सचे अर्थ में प्रभु का दर्शन है व्यक्ति का मन कामनाओ से ग्रसित हो तो प्रभु मिलकर भी नहीं मिल पाते संकट मोचन ने संकट को पहचान लिया था उन्हें कामदेव की उपस्थिती और उसका प्रभाव स्पष्ट दिखाई दे रहा था हनुमान जी ने ये ठान लिया कि उन्हें मंदिर के क्षेतर को कामदेव से मुक्त करना होगा और अब हनुमान जी जगन नाच्ची पुरी आने वाले सभी भक्तों को कामना रहित करने जा रहे थे आप जो भी कर रहे हैं किरपा करके उसको रोक दीजिए और आप यहां से प्रस्थान कर जाईए एक साधारन ब्राह्मन अला मुझे कैसे पहचान सकता है यह सब क्या है आप कान है ब्राह्मन देवता श्रद्धा भक्ति और समर्पण मंदिर के प्रांगण में केवल यही भाव होना चाहिए किन्तु यह सब कामनाव के विकार से ग्रस्थ हैं जो कदापी नहीं होना चाहिए इसलिए आप से आग्रह है इस पवित्र स्थान को अपने प्रभाव से मुक्त कीजिए कामदेव मैं साधरन ब्राह्मन हूँ या आसाधरन इसका ध्यान करने के स्थान पर आप यह सोचिए कि पुरी धाम बड़ी कटनाईयों के बाद जगत स्थान के लिए अलोकिक से लोकिक धाम बना है यदि यहां भी काम से ग्रस्थ होकर दूशिद भावनाव के साथ भक्ति हां आएंगे तो भला प्रभु का आशिरवात कैसे पाएंगे यही तो मेरा कार्य है किसी को अपने मन में भाव नहीं लाने है तो ना ला इसका चुनाप तो प्रतेक व्यक्ति स्वय कर सकता है और इश्वर नै इसी काम के लिए मुझे रचा है इसी परकार प्रकृति को आगे बढ़ाने मैं सहयोग देता हूँ मैं अवश्य कामदेव इस संसार को आपकी आवश्यक्ता है किन्तु प्रतेक स्थान पर नहीं ये तो मंदिर है अर्थात इच्छा और कामनाओं से दूर एक ऐसा स्थान जहां केवल भगवान का वास होता है और यहाँ पर सभी का ध्यान एक मात्र इश्वर पर ही लगना चाहिए तो मैंने कब किसी को रोका है कोई अपने मन से उलजना नहीं चाहे बना उलजे ये तो आपको भी क्यात है कल्यूग में काम विकारों का बड़ा प्रवल प्रभाव है इसलिए प्रवु के इस्थान को छोड़ कर आप कहीं और चले जाईए यहाँ पर प्रवु के भगतों को अपने प्रभाव से मुक्त रहने दीजिए किंतु मैं आपका आदेश क्यूं माना आदेश नहीं ये तो बस मेरा आपसे अनुरोध है किंतु मुझे तो ये अनुरोध नहीं लगता आदेश ही लगता है मैं आपके आदेश को नहीं मानने बाला मैं यहीं रहूँगा आपका जो मन में आए आप कीजिए आप तो मेरी लिए अन्नि कोई और उपाय नहीं छोड़ रहे मैं तो आप पर बल प्रयोग भी नहीं करना चाहता अच्छा तो तुम मुझे युद्ध के लिए चुनौती देना चाहते हो किंतु मुझे रोपना है तो वहीं करना होगा अगर आपने मुझे पराजित दिया तो मैं धाम चोड़के सदैब चला जाँ किंतु अगर मैं अपने वानों से आपको प्रभाविक कर सका तो मैं सदैब इस धाम मैवास करूँ कामदेव आप एक बार पुनह विचार कर लीजिए आप मुझे अपना कारे करने से नहीं रोप सकते हनुमान जी मैं अभी भी अपनी चुनौती पर आडिग हूँ मेरे वानों के प्रभाव से कोई नहीं बच सकता उचित है फिर मुझे आपकी चुनौती सुईकार है तो फिर प्रथम बार आप ही किजिए हनुमान जी मुझेम मुझे घड़े सीजकार है पर आप प्रभाव से प्रभाव डिप लगकार है झाल चल झाल तो क्या रामभक्त हनुमान भी कामदेव को नियंत्रित नहीं कर पाए? अभी तो युद्ध आरंबही हुआ था पुश्पदंत जी, रामभक्त हनुमान कामदेव के समक्ष मात्र महाबली नहीं, अपितु रामभक्त हनुमान थे, अतह ये युद्ध अस्त्रों की शक्ती से नहीं, भक्ती की शक्ती से लड़ा जाने वाला था अब मेरी बारी है हनुमान जी, मेरे दिव्य पांच वानों से आज तक कुछ प्रक्षी बच नहीं पाए, आप भी बच नहीं पाएं, और मैं सदाय बिस धाम में पास करूंगा। उत्मादन वान, जिवान शरीर में उत्तेजना उत्पन कर कामना को जागरित करता है। यह मेरे पांच वानों में से प्रथम और अचूक वान है। इसका कोई काट नहीं है। धर वान का काट है प्रभू श्री राम नाम का वान। जय श्री राम। असंभव। अभी चार वान शेश है हनुमान जी। जोशन वान। यह वो वान है जो शरीर में कामना को अग्रसर करता है। जय श्री राम। जय श्री राम। अपन वान। आप मेरे दो वानों को नश्ट करने में सफल हुए हनुमान जी। अगर ही मेरे तीसरा और सर्व शक्ति शाली वान है। इसको आपकी गदा भी नहीं रोक पाएगी। मैं आपको फिर कहता हूँ। अभी भी समय है। आप लोट जाएए। नहीं तो प्रभु श्री राम का नाम लेते ही। आपका ये अति बल्शाली पाणवी व्यर्थ हो जाएगा। जय श्री राम। अभी दो वान शेश है हनुमान जी। अपना बचाप कीजी। सममोहनबान जहाँ प्रभु श्री राम का नाम, वहाँ गदा का क्या काम। जय श्री राम। स्तंभनबान। नवान श्री राम। चोटे ही आप स्थंबित हो जाएंगे, पिर अपने मुख से आप रभू श्री राम जी का नाम भी नहीं ले पड़ू अब मेरे सर्व शक्तिशाली काम बंद से आप स्वें को नहीं बचा सचा सकते लेगा हनुमान जी, आप मेरे स्थंबन में आही गए जए श्री राम जए श्री राम मेरे सभी बाणों को आपने नश्ट कर दिया हनुमान जी, ऐसा तो आज से पहले कभी नहीं हुआ था आज से पहले और आज के बाद भूत में भी वर्तमान में भी और भविश में भी जहां हनुमान है वही प्रभु श्री राम का नाम है भक्त और नुमान को प्रभु श्री राम का नाम लेने से कोई भी नहीं रोख सकता कामदेव आपके सभी बान तो नश्ड हो गए कामदेव किन्तु अभी मेरे सभी बान सुरक्षित हैं क्यूंकि मेरे तो रोम रोम में प्रभु श्री राम का वास हैं श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम राम आपने सरवता उचिट का हनुमान जी रहे उतसे भूल हो गएeon मिए भूल गया था कि भक्ती भाव से बढ़ा कोई भाव नहीं प्र बक्त को मंदिर में भक्ती के अतरीक तोर किसी भाव के साथ नहीं जाना चाहिए मुझे एक शमा कर दीश है मैं बचन देता हूँ कि मैं आज के बाद इस धाम में कभी लॉट के नहीं हूँ और जो भक्त आपकी पूजा करेगा मैं सदा के लिए उन्हें किसी भी इस्थान पर अपने परभाव से मुक्त कर दूँ रभू जगनाद जी की ये मेरे मन में किस प्रकार का भाव आ रहा था मैं तो यहाँ प्रभु दर्शन के लिए आया हूँ अब प्रभु दर्शन के लिए जो भी इहां आएंगे काम विकारों से मुक्तो कर आएंगे भक्ती के पावन भाव से ओध प्रोथ होकर आएंगे और उनके मुक्त पर प्रभु का नाम होगा मुझे साकर्जी को रोकने फिर जाना होगा जय श्री राम जय जगनात अब मैं पीछे मुड़कर ही नहीं देखूंगा अन्यता फिर मुझे प्रभु के दर्शन की प्रवल इच्छा होगी मैं प्रभु के मंदिर जाने से स्वयम को रोक नहीं सकूंगा प्रभु जगनात जी की जै प्रभु इस भक्त का मन नहीं मानता रह रह कर आपके दर्शन करने की इच्छा से विचलित हो रहा हूं मैं और इधर ये समुद्र जी जो हैं वो अवसर मिलते ही तूफान खड़ा कर देते हैं तो प्रभु इस बार मेरे स्थान पर आप ही आ जाए और इस भक्त को दर्शन प्रदान करके त्रिप्त कर दीजिए प्रभु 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 मुझे दर्शन दीजिए दर्शन दीजिए मुझे प्रभु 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 मुझे दर्शन दीजिये मुझे प्रभु विकार का आकार कितना भी छोटा क्यों ना हो इश्वर से दूर ही करता है इश्वर का वास्त्विक दर्शन विकार रहित होकर मिल सकता है